हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे मन को Control करने का मूल मंत्र क्या है, मन को शांत करने का मूल मंत्र क्या है। इसके ऊपर मैं बहुत अच्छे से साइंटिफिक प्रोसेस आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, इसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। दोस्तों, हम लोग ये समझने वाले हैं कि हम हमारे मन को कैसे Control करें। अच्छा, हम इस चीज को सीखें कि हम हमारे मन को कैसे Control करें, तो उसके लिए ये जानना ज्यादा जरूरी हो जाता है कि बेसिकली हमें मन को Control करने की जरूरत क्यों है। मन को Control करने की जरूरत क्यों है, जरूरत क्यों है? क्योंकि दोस्तों, हम किसी काम के ऊपर फोकस करना चाहते हैं, किसी काम के ऊपर ध्यान लगाना चाह रहे हैं, और ये बात बहुत अच्छे से हमें पता है कि जब तक उस काम पर हमारा ध्यान नहीं लगेगा, उस काम पर हमारा फोकस नहीं होगा, तब तक हमें आउटकम वो नहीं मिलेगा जो आउटकम हम चाहते हैं। तो अगर हम हमारी इच्छा के अकॉर्डिंग कोई भी आउटकम चाहते हैं, हमारी प्लानिंग के अकॉर्डिंग रिजल्ट्स चाहते हैं, तो हमारा फोकस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारा उस चीज के ऊपर, उस काम के ऊपर ध्यान होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप दुकान में काम कर रहे हैं तो आपका दुकान के अंदर ध्यान होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप ऑफिस में काम कर रहे हैं तो आपका ऑफिस में ध्यान होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप लोगों से बात कर रहे हैं तो लोगों से बातचीत में आपका ध्यान होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आप जो भी काम करते हो उस काम के अंदर आपका ध्यान होना बहुत ज्यादा जरूरी है, फोकस बहुत ज्यादा जरूरी है। और जब हमारा ध्यान होगा, जब हमारा फोकस होगा, तभी हमारी प्रोडक्टिविटी अच्छी आएगी। प्रोडक्टिविटी अच्छी आने से मतलब क्या है कि जो आउटकम हमें उस काम से चाहिए, जो आउटकम हमें चाहिए, जिस आउटकम की प्लानिंग हमारे दिमाग में है, वो आउटकम हमें तभी मिलेगा जब हमारा मन क्या होगा, उस चीज के ऊपर फोकस होगा, ध्यान लगेगा, हमारा मन है वो बहुत अच्छे से उसके ऊपर Control होगा। अच्छा, अगर ये सारी चीजें नहीं हो रही, मतलब हम जिस पर ध्यान देना चाह रहे हैं उस पर हमारा ध्यान नहीं जा रहा, हमारी प्रोडक्टिविटी डाउन हो रही है, हम हमारी सराउंडिंग के साथ में कनेक्टेड फील नहीं कर पा रहे, एक जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रहे, मतलब मन जहां लगाना चाह रहे हैं वहां नहीं लग रहा, प्रोडक्टिविटी जो चाह रहे हैं वो प्रोडक्टिविटी नहीं मिल रही, और सराउंडिंग के साथ में कनेक्टेड फील नहीं कर रहे, तब हमारे जेहन में ये सवाल पैदा होता है कि भाई हमें किसकी जरूरत है, हमारे मन को Control करने की जरूरत है। क्योंकि जीवन में मजा तभी आता है जब आपका मन वहां लगे जहां आप लगाना चाहते हो। जैसे मैं अभी इस वीडियो के थ्रू, इस सेशन के थ्रू, इस वीडियो के अंदर अपना पूरा ध्यान लगाना चाह रहा हूं, और जब मेरा पूरा ध्यान इसमें लग रहा है तो मुझे इसके अंदर क्या आ रहा है, मजा आ रहा है। जीवन में मजा तभी आता है जब आपका मन उस प्रेजेंट मोमेंट में हो, जिस मोमेंट में आप हो, जिस मोमेंट में आप फिजिकली प्रेजेंट हो, वहां पर अगर आपका मन 100% है तो आप वहां पर बहुत ज्यादा अच्छा महसूस करते हो, बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल, बहुत ही ज्यादा इजी महसूस करते हो। तो यहां पर यह सवाल इसलिए पैदा हो जाता है क्योंकि हमारा मन जो है वो उस जगह पर नहीं लग रहा जहां पर हम लगाना चाह रहे हैं। तो फिर हम क्या करते हैं, हम अपनी तरफ से हमारे मन को Control करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, हम अपनी तरफ से कोशिश क्या करते हैं, हम कोशिश ये करते हैं कि भाई जबरदस्ती हम हमारे मन को एक जगह पर फोकस करने की कोशिश करते हैं कि नहीं, मुझे सिर्फ मेरे काम में ध्यान देना है, मुझे सिर्फ बोलने पर ध्यान देना है, मुझे सिर्फ लोगों से कनेक्ट होने में ध्यान देना है, मुझे सिर्फ प्रोडक्ट को सेल करने पे ध्यान देना है, मुझे और कुछ नहीं सोचना, मेरे दिमाग में कुछ भी नहीं आना चाहिए, मुझे बस इन्हीं कामों के ऊपर ध्यान देना है। तो हम अपनी तरफ से कॉन्शियसली मेहनत करते हैं अपने ध्यान को एक जगह पर लगाने की। अब दोस्तों, आप कॉन्शियसली कितनी देर तक मेहनत कर सकते हो, आप कॉन्शियसली कितनी देर तक एफर्ट डालते हो? आप थोड़ी देर के लिए एफर्ट डालते हो, फिर से आप भूल जाते हो कि आपको इसके ऊपर ध्यान देना था, आपका ध्यान फिर से कहीं और चला जाता है। आप काम पर ध्यान देना चाह रहे थे, थोड़ी देर में आप भूल जाते हो कि यार मेरे को काम पे ही ध्यान देना था, फिर से मन इधर उधर डोलने लग जाता है। तो हम अपनी तरफ से कॉन्शियसली मेहनत करते हैं कि नहीं, मेरा ध्यान एक ही जगह पर होना चाहिए, एक ही जगह पर फोकस होना चाहिए, मेरे दिमाग में किसी भी प्रकार का कोई दूसरा थॉट नहीं आना चाहिए। कोई भी थॉट आता है, हटाओ इस थॉट को, मुझे इस थॉट पे ध्यान नहीं देना, मुझे मेरे काम पे ध्यान देना है। नहीं नहीं, मुझे इस थॉट के बारे में नहीं सोचना, मुझे मेरे काम के ऊपर ध्यान देना है। हम जितना ज्यादा अपने मन को Control करने की कोशिश करते हैं, जितना ज्यादा हम हमारे मन को फोकस करने की कोशिश करते हैं, जितना ज्यादा हम एक जगह पर ध्यान लगाने की कोशिश करते हैं, जो हम ये कॉन्शियस एफर्ट्स डालते हैं अपनी तरफ से, जितना ज्यादा एफर्ट्स डालते हैं ना, उतना ज्यादा हमारा मन इधर उधर इधर उधर डोलता है। यहां पर फिर यह सवाल पैदा होता है कि सर मन को Control कैसे करें? तो हमारी जो ये कोशिशें हैं कि जबरदस्ती मन को एक जगह पर लगाने की जो कोशिश है, या फिर हम कोई भी जो दूसरा थॉट हमारे दिमाग में आ रहा है, हम उस थॉट को दबाने में लगे रहते हैं, उस थॉट को हटाने में लगे रहते हैं। अब जब आपकी एनर्जी दो जगह डाइवर्ट हो जाती है, एक तो जिस काम पे फोकस करना है उस काम पर ध्यान देना, और दूसरा जो दूसरे थॉट आ रहे हैं उनको हटाने पे ध्यान देना। मतलब आपका मन तो वैसे ही क्या हो गया, डाइवर्ट हो गया ना, आपका मन वैसे ही डाइवर्ट हो गया, आपके दिमाग में दो चीजें चलने लगी, वैसे ही आप किसमें आ गए, कॉन्फ्लिक्ट में आ गए। और ये कार्यक्रम आप जितना ज्यादा चलाते हो ना, उतना ज्यादा आपका माइंड क्या होता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में जाता है। और जब आप ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में जाते हो तो आपके अंदर अलग अलग प्रकार की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। तो यहां पर सवाल यह पैदा होता है कि सर इस मन को कैसे Control करें, क्योंकि हमने अपनी तरफ से तो बहुत कोशिश किया, तो हमने जबरदस्ती भी एक जगह पे लगाने की कोशिश कर लिया और हमने नेगेटिव थॉट्स को हटाने की भी पूरी कोशिश कर लिया, और सर जितना हटाने की कोशिश करते हैं उतना दिमाग में ज्यादा आता है। तो हम क्या करें, हम कैसे इसके ऊपर काम करें, बहुत अच्छे से समझिएगा दोस्तों, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। बेसिकली ये जो सवाल पैदा हो रहा है कि हम हमारे मन को कैसे Control करें, ये सवाल क्यों पैदा हो रहा है? क्योंकि दोस्तों हमारे दिमाग में क्या है कि बहुत सारे तरह के विचार आते हैं। हमारे दिमाग में बहुत सारे विचार आते हैं, समझिएगा, हमारे दिमाग में बहुत सारे विचार आते हैं। अच्छा, ये जो विचार आते हैं ना, इन विचारों को हम मुख्य रूप से दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। जितने भी आपके दिमाग में थॉट आते हैं ना दोस्तों, जितने भी विचार आते हैं, आप इन विचारों को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो। कौन सी कैटेगरी? एक तो वो विचार जो हमारी इच्छा के अनुसार आते हैं, एक तो वो विचार होते हैं जो हमारी इच्छा के अनुसार आते हैं। अच्छा, जो इच्छा के अनुसार आते हैं ना, वो तो सारे क्या होते हैं, पॉजिटिव थॉट्स होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे कि जैसे मैं जो हूं वो मेरे दिमाग में आ रहा है कि मैं स्वस्थ हूं, डिजायर भी तो यही होती है, मेरी फैमिली स्वस्थ है, मेरे दिमाग में जो फ्यूचर को लेके जो भी विजुअलाइजेशन हो रहा है कि मेरा बिजनेस बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, मेरा बिजनेस बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, लाइफ बहुत ज्यादा सुपर्ब होती हुई नजर आ रही है मुझे, सब कुछ बहुत अच्छे से विजुअलाइज हो रहा है, अच्छे तरीके से विजुअलाइजेशन हो रहा है। तो इस तरह का अगर विजुअलाइजेशन चल रहा है मेरे दिमाग में, इस तरह के अगर थॉट्स आ रहे हैं, तो ये जो थॉट्स है ये दोस्तों कौन से वाले हैं? ये मेरी इच्छा के अनुसार वाले थॉट्स हैं। और जब इस तरह के थॉट्स आते हैं, जब इस तरह के थॉट्स आते हैं तो इस तरह के थॉट्स में तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान रखना, ये जो थॉट है ये भी क्या है, हमारी कल्पना है।
ये भी हमारी फ्यूचर के इमेजिनेशंस है कि कल भी बढ़िया है, परसों भी बढ़िया है, आने वाले टाइम में सब कुछ बढ़िया है, सब कुछ अच्छा अच्छा होते हुए दिख रहा है, सारे फैमिली मेंबर्स खुश है, सारा घर खुश है, बिजनेस भी बहुत अच्छे से रन कर रहा है, सब कुछ इस तरह के थॉट्स आ रहे हैं। और इस तरह के थॉट्स से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें कोई परेशानी नहीं है, ये हमारी डिजायर के अकॉर्डिंग है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, दूसरे थॉट्स कौन से आ रहे हैं हमारे दिमाग में? दूसरे जो हमारी इच्छा के अगेंस्ट वाले थॉट है, इच्छा के विपरीत। दूसरे वे विचार जो हमारी इच्छा के क्या आ रहे हैं, अगेंस्ट आ रहे हैं। कैसे? दिमाग में यह ख्याल आ रहा है कि मुझे कुछ हो जाएगा, मुझे कुछ हो जाएगा, मुझे कैंसर हो जाएगा, मुझे हार्ट की प्रॉब्लम हो जाएगी, मुझे लकवा मार जाएगा, मुझे डायबिटीज हो जाएगी, मुझे कोई और बीमारी हो जाएगी, मैं मर जाऊंगा। इस तरह के ख्यालात दिमाग में आ रहे हैं। फैमिली को लेके ख्याल आ रहे हैं कि फैमिली को कुछ हो जाएगा, फैमिली को कुछ हो जाएगा, परिवार को कुछ हो जाएगा, अरे फादर को कुछ हो जाएगा, वो मुझे छोड़ के चले जाएंगे, मदर मुझे छोड़ के चली जाएगी, बच्चे छोड़ के चले जाएंगे, वाइफ है वो छोड़ के चली जाएगी, ये लोग इस दुनिया से चले जाएंगे, इनको कोई बीमारी हो जाएगी, कोई गंभीर प्रॉब्लम हो जाएगी कि ये मुझे छोड़ के चले जाएंगे। दूसरे इस तरह के ख्यालात हमारे दिमाग में आ रहे हैं, मेरा बिजनेस चौपट हो जाएगा, अरे यार ये कोरोना की वेव्स लगातार आ रही है, ये तो पूरा कबाड़ा करके छोड़ेगी। इस तरह के ख्यालात, इस तरह का विजुअलाइजेशन है वो मेरे दिमाग में आ रहा है। तो ये वाला जो है ये क्या है, नेगेटिव थॉट्स है। ये जो है ये हमारे क्या है, नेगेटिव थॉट्स है। अच्छा, ये भी जो है ना ये करंट में नहीं है, करंट में I am healthy sir, मेरी जांचें सारी नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है सर, प्रेजेंट मोमेंट में मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं, मेरी फैमिली पूरी तरह से स्वस्थ है, लेकिन सर ये जो दिमाग में आ रहा है ना ख्यालात, ये रियलिटी नहीं है, लेकिन फिर भी ये जो दिमाग में आ रहे हैं ना ख्यालात सर, इनसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। ये भी क्या है, मेरी कल्पना है। अच्छा, पता है प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो रही है? ये जो हमारे दिमाग में जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं ना, ये नेगेटिव थॉट, मैं कहीं पर काम कर रहा हूं, ये दिमाग में यही थॉट चल रहा है। मैं किसी से बात कर रहा हूं, दिमाग में नेगेटिव आ रहा है कि ये देख, ये तेरे एक्शंस के ऊपर ध्यान दे रहा है, ये तेरे नाक के ऊपर ध्यान दे रहा है, ये तेरे चश्मे के ऊपर ध्यान दे रहा है, ये तेरे बालों के ऊपर ध्यान दे रहा है, ये तेरे को जज कर रहा है। ये थॉट्स दिमाग में आ रहे हैं, मुझे कुछ हो जाएगा, धड़कन बढ़ रही है, कोई हार्ट की प्रॉब्लम हो जाएगी, मुझे कुछ और गंभीर बीमारी हो जाएगी, घर वालों को कुछ हो जाएगा, इस कारण मैं मेरे काम पर ध्यान नहीं दे पा रहा, मैं मेरे वर्क पर फोकस नहीं कर पा रहा, मैं जहां पर ध्यान देना चाह रहा हूं वहां पे मेरा ध्यान नहीं जा रहा, इसके कारण मेरी प्रोडक्टिविटी डाउन होगी। इस कारण मुझे किसको Control करने की जरूरत पड़ती है, ये जो हमने टॉपिक शुरू किया था, इसी वजह से हमें हमारा जो दिमाग है, हमारा जो मन है, उस मन को हमें Control करने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि जो हम करना चाह रहे हैं ना वो हम नहीं कर पा रहे, और फिर हम जबरदस्ती लग जाते हैं कि नहीं मेरे दिमाग में ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि मेरे कुछ हो जाएगा, नहीं इस थॉट को हटाओ, ये थॉट नहीं आना चाहिए, मेरी फैमिली को कुछ हो जाएगा हटाओ, बिजनेस को कुछ हो जाएगा हटाओ। और ये जितना ज्यादा हम हटाने की कोशिश करते हैं ना, मतलब आप अपने दिमाग को जितना Control करने की कोशिश करते हो ना, उतना ही आपका दिमाग अनकंट्रोल होता चला जाता है। जितना आप उसको नियंत्रित करने का प्रयास करते हो, जितना आप उसको Control करने का कोशिश करते हो, कॉन्शियसली जितने एफर्ट्स डालते हो ना, उतना ही ज्यादा आपका दिमाग अनकंट्रोल होता है। आपको उतना ही ज्यादा डर लगता है, उतनी ही ज्यादा घबराहट होती है, उतनी ही ज्यादा इनेबिलिटी फील होती है कि यार मैं इतनी कोशिश कर रहा हूं फिर भी ये मेरा दिमाग Control क्यों नहीं हो रहा, ये क्यों Control नहीं हो रहा, इसको समझिएगा यहां पर, क्योंकि हमारे दिमाग में जो ये विचार आ रहे हैं ना दोस्तों, हमारे दिमाग में जो ये विचार आ रहे हैं, हम इन विचारों को रियल कंसीडर कर रहे हैं, हम इन विचारों को रियल समझ रहे हैं। हमारे दिमाग में इनकी जो पिक्चर बन रही है वो रियल पिक्चर बन रही है। तो अगर आप इन थॉट्स को रियल कंसीडर करोगे तो आप बार बार इसको क्या करोगे, Control करने की कोशिश करोगे। जैसे मान लीजिए कि यहां पे एक व्यक्ति खड़ा है, लेकिन है नहीं, मेरे परसेप्शन में एक व्यक्ति खड़ा है और जो मुझे यहां से धक्का मारने वाला है। मेरे दिमाग में एक परसेप्शन बन गया कि ये जो व्यक्ति खड़ा ना ये मुझे धक्का मारेगा, जबकि वास्तव में यहां पे कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे दिमाग में ये परसेप्शन बना हुआ है कि ये मुझे धक्का मारेगा, तो मुझे इससे बचने के प्रयास करने पड़ेंगे। लेकिन अगर मैं इस चीज को समझूंगा, यहां पे अंडरस्टैंड करूंगा कि यहां पे कुछ है ही नहीं, रियलिटी में कुछ है ही नहीं, तो मुझे इससे बचने का कोई भी प्रयास नहीं करना पड़ेगा, मुझे अपने आप को संवारने का कोई भी प्रयास नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं जैसे ये जो थॉट्स आ रहे हैं मेरे दिमाग में कि मुझे कुछ हो जाएगा, तो फिर मुझे प्रयास करने पड़ेंगे अपने आप को बचा के रखने के, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के, मुझे ये एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। फटाक से डॉक्टर के पास जा रहा हूं, सारी बॉडी, सर सारे बॉडी के टेस्ट कर दो, सारी बॉडी की जांचें कर दो, आप देख कोई भी जांच छूटनी नहीं चाहिए कि कुछ भी मुझ में गड़बड़ निकल जाए, तो मैं सारी बॉडी के टेस्ट करवाऊंगा, डॉक्टर के पास जा रहा हूं, लोगों से बातचीत कर रहा हूं, लोगों से मिल रहा हूं, फैमिली मेंबर्स के टेस्ट करवा रहा हूं, उनको प्रोटेक्ट करने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। भाई ये एफर्ट्स क्यों डाल रहे हैं हम, जब ये सिर्फ और सिर्फ हमारी क्या है, कल्पना है। हमें बस इस चीज को समझने की जरूरत है, अंडरस्टैंड करने की जरूरत है, दिमाग को Control करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा दिमाग को जितना ज्यादा Control करोगे ना, उतना ही ज्यादा आपका दिमाग अनकंट्रोल होगा। जितना ज्यादा आप उसको दबाने की कोशिश करोगे ना, जितना ज्यादा आप दूसरे जो नेगेटिव थॉट्स है, वास्तव में वो सिर्फ थॉट्स है, बट हमने उनको रियल कंसीडर कर रखा है, अपने दिमाग में एक रियल परसेप्शन बना रखा है कि यार ऐसा तो हो जाएगा। अगर आप हिस्ट्री उठा के देखोगे ना, तो पिछले 6 महीने में ऐसा कुछ हुआ है, ना पिछले 1 साल में ऐसा कुछ हुआ है। जब कुछ हुआ ही नहीं है तो और आगे का जो ये विजुअलाइजेशन हो रहा है कि ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ हमारी कल्पनाएं हैं। इनको सही तरीके से समझने की जरूरत है। अगर आप नहीं समझते तो आप Control करने की कोशिश करोगे, और जितना Control करने की कोशिश करोगे उतना ही दिमाग क्या हो जाता है, अनकंट्रोलेबल हो जाता है। तो दिमाग को Control नहीं करना, दिमाग को समझना है, हमारे दिमाग की फंक्शनिंग को समझना है, किस तरह से हमारे दिमाग के अंदर थॉट्स पैदा होते हैं, किस तरह से हमारे अंदर बिलीफ सिस्टम बनता है, किस तरह से हमारे दिमाग के अंदर न्यूरल पैटर्न्स बनते हैं, कैसे लर्निंग इन सब चीजों को अफेक्ट करती है, किस तरह से इमोशंस क्रिएट होते हैं, किस तरह से हमारे बिहेवियर को जो फोर्स चाहिए, जो एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी मिलती है, जिससे हमारा जो इतने भी एक्सप्रेशंस का पार्ट है वो एक्सप्रेशंस हमारे मजबूत हो पाए। तो ये सारी की सारी चीजें हमें सही तरीके से समझने की जरूरत है। आप जितना ये समझोगे कि ये सिर्फ कल्पना है, तो इस थॉट से रिलेटेड आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। जब कल्पना है तो क्यों करना? लेकिन जब आप इसको रियल कंसीडर करते हो ना, तो फिर दिमाग से हटाने की कोशिश करोगे, और जितना आप हटाने की कोशिश करोगे आपका माइंड इसको इतना ही ज्यादा रियल समझेगा। तो ये एक लूप बन जाता है, एक विशियस साइकिल बन जाता है। हमें इस विशियस साइकिल के अंदर नहीं उलझना दोस्तों। जब भी दिमाग में ख्याल आता है, जब भी दिमाग में किसी भी प्रकार का विचार आता है, अपने आप को क्लियरली बताइए कि ये क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ मेरी कल्पनाएं हैं और कुछ नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ मेरी कल्पनाएं हैं और कुछ भी नहीं है। जितना ज्यादा आप अलग अलग सिचुएशन में समझाओगे उतनी ही ज्यादा आपकी कंडीशनिंग होगी। जितना ज्यादा आप अभ्यास करोगे आपका माइंड उतना ही ज्यादा इस चीज को स्वीकार करेगा, इस चीज को मानेगा। जितना ज्यादा हम दिमाग में इस चीज को रिपीट करेंगे ना अलग अलग सिचुएशंस के साथ में, जब भी आता है अरे ये तो सिर्फ कल्पनाएं हैं, विचार है, रियलिटी नहीं है, सिर्फ थॉट्स है। पहले भी आ रहे थे, अब भी आ रहे हैं, आगे भी आते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ऐसा कुछ है ही नहीं, ये सिर्फ कल्पनाएं हैं और कुछ नहीं है। जितना आप इसको कल्पना मानोगे ना, उतना ही आपका माइंड रिलैक्स रहेगा। मतलब आपके दिमाग को इनके अगेंस्ट कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जितना कॉन्शियसली आप अपने आप को बताओगे, अगर आप कॉन्शियसली नहीं बताओगे ना, तो आपका सबकॉन्शियस माइंड के अंदर इससे रिलेटेड जो भी पैटर्न्स हैं ऑटोमेटिकली काम करेंगे। आपको घबराहट भी होगी, धड़कन भी बढ़ेगी, डॉक्टर के पास भी जाओगे, सब जगह जाओगे, एक्स्ट्रा एनर्जी आपकी वेस्ट होएगी। लेकिन अगर आप कॉन्शियसली अपने आप को ये बता दोगे ना, क्या कुछ नहीं है, ये सिर्फ सिंपल से थॉट है, तो अगर आप अपने दिमाग को Control करना चाहते हो ना, तो उसको Control मत करो, उसको समझो किस तरह से आपका माइंड काम करता है। दोस्तों यही एक डिफरेंस है, एक जो डॉक्टर होता है और एक जो सामान्य पर्सन होता है। सेम बीमारी सामान्य पर्सन को भी होती है, डॉक्टर को भी होती है, ट्रीटमेंट भी ऑलमोस्ट सेम ही चलता है, लेकिन सामान्य पर्सन परेशान बहुत ज्यादा होता है, लेकिन डॉक्टर परेशान नहीं होता, क्योंकि वो समझता है उस प्रॉब्लम को। जो जितना अच्छा समझता है ना, वो उतना ही अच्छा उस चीज के ऊपर Control डेवलप करता है, और जो जितना कम समझता है उसके ऊपर Control भी उसका क्या होता है, बहुत कम होता है। तो हम हमारे दिमाग को बहुत अच्छे से समझे, अंडरस्टैंड करें। दोस्तों हम लोगों ने दिमाग को समझने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए एक साइंटिफिक जो थेरेपी यूज होती है, जिसको CBT बोलते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, इसके ऊपर हमने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उस पर जाके आप CBT को अपने अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। जितनी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है उनसे बाहर निकलने में बहुत अच्छी हेल्प ले सकते हो। और अपने दिमाग की, अपने माइंड की जो फंक्शनल एनाटॉमी है कि आपका दिमाग किस तरह से काम करता है, किस तरह से थॉट्स क्रिएट होते हैं, किस तरह से बिलीफ सिस्टम बनता है, किस तरह से पैटर्न्स बनता है, कैसे इमोशंस क्रिएट होते हैं, किस तरह से रिप्रोग्रामिंग होती है, इन सब चीजों को आप बहुत अच्छे से क्या कर सकते हो, समझ सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो। और साथ ही हमने एक इरेक्टाइल डिसफंक्शंस और जो प्रीमेच्योर इजैकुलेशन है, जितनी भी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स है, सेक्सुअल जो डिजायर कम हो जाना या फिर जो सेक्सुअल एंजाइटी, इनसे रिलेटेड एक सेक्स थेरेपी का भी कोर्स लॉन्च किया, जिसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके हर तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम से अपने आप को क्या कर सकते हो, बाहर कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे YouTube channel DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें, ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।